दोस्तों तो अगत है आपका IPL 2020 के आउक्शन से जुड़ी एक और नई अप्टेट के साथ और दोस्तों IPL 2020 की ट्रेटिंग विंडो जो है वो आज याने की 14 नवंबर को बंद हो गई है और कल याने की 15 नवंबर को सारी फ्रेंचाइजियों की तरफ से उनकी रिलीस प्लेयर इसकी लिस्ट जो है वो शामने आने वाली है और ऐसे में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको सबी 8 टीम्स के मोस्ट प्रबबल रिलीस प्लेयर्स के बारे में जल्दी जल्दी से बताने वाले हैं और दोस्तों इनने सारे टीम्स में जितने भी प्लेयर्स का नाम हम इस वी पहले हम आपको पहले ही बता दिये हैं और अब हम आपको सारी आट टीमों के रिलीज प्लेयर्स की लिस्ट बताने वाले हैं तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले यार वीडियो को लाइक कर दो और यूट्यूब ने कमेंट सेक्शन जो है वो बनाया है तो आप ही के लिए बनाया है तो दोसका भी यूज लो और हमें बताओं की हमारी लिस्ट में से किस खिलाडी को रिलीज नहीं करना चाहिए सा परण चकरवर्ती, सरफरास खान, डेविड मिलर, हार्डस विल्यून, एंड्रिव टाई और सिमरन सिंग इसके लावा दोस्तोर आर अश्विन, अंकित राजपूत का इस टीम ने पहले से ही ट्रेट कर दिया है वही दोस्तों आब बात करते हैं मुंबाइ इंडियन्स की ट इंडियन्स की टीम, इसके बाद दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने सरफें रदर फोर्ड, ट्रेंट बोल्ड को अल्रेट कर दिया है इसके अलावा दिल्ली कैपिटल्स जो है वो कॉले निंगराम, हनुमा विहारी, अमित मिश्रा और क्रिस मौरिस को रिलीस करने वा वाली है तो वहीं इसके अलावा CSK की टीम जो है वो केदाज जाधव, अमबाती राइडू, कर्ण शर्मा और मुल्ली विजय को रिलीस कर सकती है वहीं दोस्तों SRH की टीम जो है वो मार्टिन गप्टिल, मनीश पांडे को 5050 चांसे से रिलीस होने के क्योंकि दोस्तों ये क अंत में बात करते हैं सबकी फेवरेट रॉयल चलेंजर बैंगलोर की टीम की तो रिलीस करने वाली है शिवन दूबे को, शिमरन हेटमायर को, मुहमत सिराज, मार्कस टॉइनस, कॉलिंटी करेनों, हेंडर क्लासन और पवननेगी और अंत में टिम साउधी को रिलीस कर सकती ह अब दोस्तो, RCB की टीम मार्कस टॉइनस को इसलिए रिलीस करेगी, क्योंकि दोस्तो, मार्कस टॉइनस का पेचले साल भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा था और उनके गेंदबादी भी बिल्कुल बेका रही थी और ऐसे में काफी महंगे खिलाडी जो है, वो मार्क दूबे को रिलीस करेगी या नहीं, लेकिन दोस्तो, हो ये भी सकता है कि RCB की टीम शिपम दूबे को आक्शन में रिलीस करके, वापक से इनको थोड़ी कम अमाउंट में आक्शन में पिक कर ले, तो इसी वज़े से इन प्लेयर्स को RCB की टीम जो है, वो रिलीस करने वाली है, अब यह थी सभी आठ टीम के रिलीस प्लेयर्स की लिस्ट और जो ऑफिशल लिस्ट है, वो भी हम आपको आते ही प्रोवाइट करा देंगे, इस लिस्ट में अगर आपका कोई सवाल है, किसी पर्टिकल प्लेयर को लेकर, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, औ इसी तरह की आइफिल 2020 की हर ख़बर को सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें डियन इन्यूशनल को और बेल आइकन को जरूर से दबालें, जैहिन जैभारत